Good morning, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम Bhagyam में और Bhagyam के भी इस विशेष सेगमेंट में, जहां पर आप और हम हर रोज ऑरेकल कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज के हमारे दिन को हम और भी बेहतरीन और खूबसूरत कैसे बना सकते हैं। दोस्तों, चैलेंजेस तो सबकी जिंदगी में आते हैं, लेकिन जो लोग इन चैलेंजेस को ओवरकम करते हैं, परमात्मा की कृपा मानकर हमेशा कृतज्ञ रहते हैं, उनका दिन जो है बहुत ही बेहतरीन होता है। तो दोस्तों, हम जो डिवाइन गाइडेंस लेंगे वो लेंगे 1 से लेकर 9 मूलांक तक की। लेकिन आपकी रीडिंग कौन सी होगी? अगर आपने हमारे कार्यक्रम को नया ही ज्वाइन किया है तो आपको उदाहरण देकर समझाना चाहूंगी। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 24 यानी कि 24, तो 2 और 4 को जब आप जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर 6, तो नंबर 6 होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है 4 जुलाई 2023 और आज की तारीख जो नंबर 4 है, नंबर 4 के स्वामी होते हैं राहु, जिनका कि इम्पैक्ट हमारे माइंड पर बहुत अधिक पड़ता है। रात्रि में अगर आप बहुत ज़्यादा विचार करते हैं, नींद जो है वो लेट आती है और आपका दिमाग हमेशा जो है वो चलता ही रहता है, ओवर थिंकिंग जिसे हम कहते हैं। और समटाइम्स तो इतना ज़्यादा ब्लास्ट हो जाता है कि केवल नेगेटिव थॉट प्रोसेस में व्यक्ति चला जाता है, डिप्रेसिव हो जाता है। तो कहीं ना कहीं ये सभी राहु के बिगड़ने के कारण भी होता है। तो आपको क्या करना है, छोटा सा उपाय बताती हूँ, बिल्कुल आसान उपाय कि चंदन का तिलक लगाना आप शुरू कर दीजिए। ऐसा करने से अगर आप ऊर्जा को थोड़ा बहुत भी महसूस कर सकते हैं तो आप देखेंगे वेरी फर्स्ट डे जैसे ही आप लगाएंगे आप तुरंत कितना ज्यादा रिलैक्सेशन महसूस करेंगे, कितना ज्यादा आप सुकून महसूस करेंगे। 4 जुलाई 2023 मां भगवती हमें क्या गाइड कर रही हैं और मूलांक 1 के लिए हमें गाइड किया जा रहा है हाई प्रीस्टेस। देखिए, मूलांक 1 सूर्य का अंक होता है वैसे भी, और अगर हाई प्रीस्टेस का कार्ड आ जाए तो दोस्तों ये जो डेक है इसमें सबसे ज़्यादा पावरफुल कार्ड मैं इसी को मानती हूँ। हाई प्रीस्टेस का कार्ड है, इसका अर्थ है स्वाभाविक रूप से कि आपकी जो नॉलेज है, एक्चुअल में मैं नॉलेज भी नहीं कहूँगी, कहूँगी डिवाइन जो विजडम आपके पास है, जो आपने किसी किताब से नहीं सीखा, बल्कि वो चीज़ें जो आपको ऑटोमेटिकली आपके जन्म के साथ बाय बर्थ आपको मिली हैं, ऐसी बहुत सारी क्वालिटीज़ हैं आपके अंदर। आपके अंदर लीडरशिप की क्वालिटी है, आपके अंदर क्लियर कम्युनिकेशन की क्वालिटी है। अगर आप मूलांक 1 के जातक हैं और क्लियर कम्युनिकेशन नहीं है, इसका मतलब कि आपके थ्रोट चक्रा जो हैं वो कहीं ना कहीं आपके ब्लॉक्ड हैं, तो आपको उसके ऊपर काम करना चाहिए। लेकिन आज आपको क्या कहा जा रहा है कि आपकी जो ये विजडम है इसको आप लोगों के साथ शेयर कीजिए। आपकी बहुत सारी ऐसी खूबियां हैं जहां पर कि आप लोगों की मदद कर सकते हैं। जरूरी नहीं कि आप किसी बहुत बड़े पद पर बैठे हो, आप जिस भी स्थान पर हैं, आप जो भी कोई कार्य कर रहे हैं, अपनी कार्य को आप जितना अधिक ईमानदारी से करेंगे और जितना ज्यादा लोगों तक उस कार्य के बारे में पहुंचाने का प्रयास करेंगे, उतनी ही अधिक सफलता आपको प्राप्त होगी, लोग आपसे आकर्षित होंगे।
आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 4 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक दो के लिए हमसे कहा जा रहा है, फेयरनेस का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज का जो दिन है किसी भी प्रकार की आप चिंता ना करें, व्यर्थ की चिंता बिल्कुल भी नहीं करनी है। खास तौर पर जब बात आती है आपको दुख लगता है, कहीं ना कहीं आपके साथ नाइंसाफ़ी होती है, कोई अगर आपके साथ गलत कर रहे हैं और आप उस चीज़ को देख पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं, तो परमात्मा आपको क्या कह रहे हैं, माँ भगवती आपको समझानी है, बिल्कुल परेशान ना होइए। आपके जीवन में जो ये परिस्थिति है ये बिल्कुल न्यायपूर्ण तरीके से संपन्न होगी। अगर हम बात करते हैं कोर्ट कचहरी के मुकदमों की, तो वहां पर भी जो है आपको आपके पक्ष में फैसला जो है वो आएगा, तो आप बिल्कुल भी चिंता ना करें, आप निश्चिंत रहें। आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं आज 4 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक तीन के लिए हमको कहा जा रहा है, सेक्रेड स्पेस का कार्ड आया है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन धार्मिक यात्रा का योग है। आज के दिन आपकी धर्म कर्म में आस्था रहने वाली है, दान पुण्य आप कर सकते हैं। आप ऐसा कोई या तो घटना आपकी ज़िंदगी में घटित होगी या भीतर से आपको महसूस होगा कि आपको परमात्मा के को समझना चाहिए, तो हो सकता है कि आप मंदिर जाएं, ऐसा आप उनका कोई लिटरेचर पढ़ें जिससे कि आप उनके विषय में और जान सकें, ऐसा कोई आप कोर्स कर सकते हैं। आप कहीं ना कहीं आज आपका जो ध्यान है वो आपकी फेथ पर रहने वाला है, तो आज का दिन बहुत अच्छा है। और आपको डिवाइन क्या कह रहे हैं कि चूंकि आज डिवाइन एनर्जी, ब्रह्मांड की जो दिव्य तरंगे हैं वो आपके साथ बहुत अच्छे से कनेक्ट हो पा रही हैं। आज आपकी जो ऊर्जाएं हैं मूलांक तीन के जातकों की, क्योंकि गुरु कृपा बनी हुई है, उस वजह से क्या हो रहा है कि ब्रह्मांड की जो सकारात्मक ऊर्जाएं हैं वो आज आपकी तरफ आकर्षित हो रही हैं। ऐसे में इन ऊर्जाओं का सदुपयोग अगर आप अपने जीवन में करते हैं अपनी आध्यात्मिक उन्नति के लिए, तो आपके लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद आज रहने वाला है। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 4 जुलाई 2023 के लिए। मूलांक जो है वो भी है चार, तारीख भी है चार, और हमें गाइड किया जा रहा है कंपैशन का कार्ड है। मूलांक चार के जातकों से कहा जा रहा है कि आज के दिन ओवर थिंकिंग बिल्कुल भी ना करें। साथ ही साथ आपके आसपास जो लोग हैं उन्हें किसी भी तरह से आप जज ना करें। खास तौर पर हमने देखा है कि बहुत सारे लोग हैं सोशल मीडिया ऐप खोलेंगे और उसके बाद जो है दूसरों की लाइफ को देख के जजमेंट करना शुरू कर देते हैं। तो आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना, ना अपने पड़ोसियों को, ना अपने परिवारजन को, यहाँ तक कि अगर आप मैरिड हैं, अगर आपके बच्चे हैं तो अपने बच्चों को भी जज नहीं करना है, अपने पार्टनर को जज नहीं करना है। आप ये समझें कि जो भी व्यक्ति जैसा भी व्यवहार कर रहा है वो अपनी परिस्थिति के अनुरूप कर रहा है। तो आज के दिन आपको ऐसे किसी भी नकारात्मक विचार से अपने आप को बचाना है।
आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं। आज 4 जुलाई 2023 के लिए और मूलांक पांच के लिए हमको कहा जा रहा है काली का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि माँ काली की कृपा आज आपके ऊपर बनी हुई है और जब माँ काली की कृपा होती है तो वो बड़ी ही उग्र होती है। आप ये जान लीजिए कि जिस दिन माँ काली की कृपा होती है विशेष तौर पर वो दिन थोड़ा सा जो है ना उथल फुथल वाला होता है। तो हो सकता है कि आज के दिन जो है ऐसा कोई वस्तु, ऐसा कोई व्यक्ति, ऐसी कोई घटना आपके जीवन से हमेशा के लिए चली जाए जो कि बिल्कुल भी ठीक ना हो। कहीं ना कहीं हमारी सोल को जो ऑफेंड करे, ऐसी परिस्थिति, ऐसा कोई व्यक्ति, ऐसा कोई वस्तु जो हमारे लिए ठीक नहीं है, नेगेटिव एनर्जीज हमारे को ट्रांसफर कर रही है, तो कहीं ना कहीं ऐसी चीज़ों से आज माँ भगवती की कृपा से आप मुक्त होने वाले हैं। तो कहीं ना कहीं आपको आज डिटैचमेंट के भाव में रहना है, क्योंकि ये ज़्यादातर देखा गया है कि जो लोग बहुत ज़्यादा टॉक्सिक होते हैं, जो लोग कहीं ना कहीं हमें भीतर से परेशान करते हैं, जो हमारे लिए ठीक नहीं होते हैं, हमें बहुत ज़्यादा उन लोगों से अटैचमेंट होता है। तो try to detach yourself from each and every negative aspect of your life, क्योंकि आज माँ उसे आपसे दूर करने वाली हैं। माँ की कृपा है। ऐसे में शत्रु जो हैं वो भी आपके परास्त होंगे अगर किसी भी प्रकार का षड्यंत्र कर रहे होंगे तो। आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 4 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक पांच के लिए हमको कहा जा रहा है बॉडीज ऑफ वाटर का कार्ड है। कहा जा रहा है कि सबसे पहले तो एक तो वाटर इनटेक करना शुरू कर दीजिए। आप लापरवाही कर रहे हैं, डिहाइड्रेशन हो सकता है, स्वास्थ्य संबंधी परेशानी किसी प्रकार से ऐसी हो सकती है जो कि जल से संबंधित हो, तो इसका विशेष ध्यान रखें। साथ ही साथ आपको कहा जा रहा है कि हो सकता है कि आप वेकेशन मनाने के लिए किसी जलाशय के आसपास जा सकते हैं, जहां कहीं नदी, तालाब, समुद्र हो, ऐसी किसी जगह पर आप वेकेशन के लिए जा सकते हैं। साथ ही साथ आपको ये भी कहा जा रहा है कि आपको अपना ऑरा भी आज क्लीन करना चाहिए। अगर आपको लग रहा है कि थोड़ा बहुत भी अगर आपको हैवीनेस महसूस हो रही है, अगर आपको बहुत ज़्यादा एंजाइटी या क्रोध आ रहा है, तो आज के दिन आपको अपना ऑरा भी क्लीन करना चाहिए, जिसके लिए पानी सर्वोच्च सबसे बेटर साधन है। आपको आज सॉल्ट वाटर बाथ लेना चाहिए। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं। आज 4 जुलाई 2023 के लिए और मूलांक सात के लिए हमको कहा जा रहा है बाउंड्रीज का कार्ड है। मूलांक सात के जातकों को कहा जा रहा है कि आज के दिन किसी को प्लीज करने के लिए, किसी को खुश करने के लिए जबरदस्ती हर काम को हाँ हाँ करने की जरूरत नहीं है।
काम के बोझ से आपको आज जो है बचना है। ऐसा कोई कमिटमेंट नहीं करना है जिसको कि आप पूरा ना कर सकें। लोगों को ना कहने की आदत डालें, क्योंकि कहीं ना कहीं रॉन्ग कमिटमेंट की वजह से नाम खराब हो सकता है। तो इस बात का आपको विशेष आज ध्यान देना है। साथ ही साथ अगर आप किसी व्यक्ति के साथ टीम अप करते हैं किसी काम को करने के लिए, किसी प्रोजेक्ट को करने के लिए, किसी बिजनेस में आगे आने के लिए, तो सोच समझकर आप उस व्यक्ति का पहले पूरा व्यवहार देख लें, उसके कैरेक्टरिस्टिक्स देख लें कि वो आपके लिए कितना ऑनेस्ट रहने वाला है, उसके बाद ही आप आगे बढ़ें। और अगर आपको लगता है कि कोई व्यक्ति आपके लिए ठीक नहीं है तो स्पष्ट रूप से आप ना कहें। आइए जानते हैं मूलांक आठ के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 4 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक आठ के लिए हमें गाइड किया जा रहा है बॉडीज ऑफ वाटर। देखो कहीं ना कहीं कार्ड जो है वो रिपीट हुआ है और मूलांक आठ के जातकों से भी कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको ज़्यादा से ज़्यादा जो समय है वो कहीं ना कहीं पानी के इर्द गिर्द बिताना है। हो सकता है कि आप किसी वेकेशन पर वहाँ जाएं, या फिर ये भी हो सकता है कि आप आज जो है अपना ट्रीटमेंट किसी भी प्रकार से वाटर थेरेपी का लें। आज आपको पानी ज़्यादा पीना है, बिल्कुल भी डिहाइड्रेशन नहीं होने देना है बॉडी में। साथ ही साथ चूंकि आपके इमोशंस जो हैं वो बहुत आज हाई रहने वाले हैं, हो सकता है कि आपको क्रोध आज आए या आप बहुत ज़्यादा इमोशनल वीक महसूस करें, आपको रोना आए। कुल मिला के आज के दिन इमोशनली आपको बैलेंस में रहने के लिए आपको पानी ज़्यादा से ज़्यादा कंज्यूम करना चाहिए। और अगर हो सके आपको समय मिले तो आज शाम के समय आपको अपना ऑरा भी क्लीन करना चाहिए, जिसमें वाटर टेक्निक की आप सहायता ले सकते हैं। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक नौ के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 4 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक नौ के लिए हमसे कहा जा रहा है, देखिए दो कार्ड आए हैं, पहला है डोंट बैक डाउन एंड दूसरा है रिसेप्टिविटी। आपको कहा जा रहा है कि जो भी कोई आप काम कर रहे हैं आप बिल्कुल सही दिशा में हैं, ऐसे में किसी भी प्रकार से आपको डाउन नहीं होना है। अगर कोई आपका विरोध करता है या आपको कहते हैं कि अरे आपने ये क्या सोच लिया, आप ये क्या प्रोजेक्ट कर रहे हो, ये ठीक नहीं है, कहीं ना कहीं आपको ऐसा नहीं करना चाहिए, तो आपको डिवाइन क्या कह रहा है कि सबकी सुनो लेकिन वही करो जो आपकी अंतरात्मा आपको करने को कहती है। अगर आपकी अंतरात्मा ने किसी प्रोजेक्ट को, किसी काम को करने के लिए हामी भरी है तो आपको बिल्कुल करना चाहिए। अगर आपको कोई कुछ भी कहता है तो उसको एक कान से सुने, दूसरे से निकाल दे। तो आपको कहा जा रहा है डोंट बैक डाउन, कुछ भी हो जाए आपको पीछे नहीं हटना है। और साथ ही साथ आपको कहा जा रहा है रिसेप्टिविटी, अगर आप पीछे नहीं हटेंगे तो ऑटोमेटिकली डिवाइन से, परमात्मा से, लोगों से आप बहुत कुछ प्राप्त करेंगे। अब जो बहुत कुछ प्राप्ति है ये धन का लाभ भी हो सकता है आपको, क्योंकि इसके अंदर मिल्क दिखाई दे रहा है तो धन लाभ भी हो सकता है, प्रॉपर्टी का भी आपको लाभ हो सकता है। कुल मिला के प्रॉस्पेरिटी, अबंडेंस आज आपकी ज़िंदगी में आ रही है, बशर्ते कि आप अपने अपना जो विचार है, आपका जो अपना डिसीजन है, उससे पीछे ना हटें। आपका दिन शुभ हो। तो दोस्तों, ये थी रीडिंग हमारी एक से लेकर नौ मूलांक तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें, आप सभी का मंगल हो। आप हमारे कार्यक्रम को इतना प्रेम और सम्मान जो देते हैं उसके लिए आपका तहे दिल से हम आभार व्यक्त करते हैं। आपके भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।
नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम बात करते हैं आज के दिन के panchang की। आज दिनांक है 4 जुलाई सन 2023, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। श्रावण मास है, कृष्ण पक्ष है, वर्षा ऋतु है, तिथि आज की प्रतिपदा है और आज का वार है मंगलवार। आज से श्रावण का शिवमय मास शुरू हो रहा है। आज के नक्षत्र की बात करें तो पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र सुबह आठ बज के पच्चीस मिनट तक है। आगे उत्तराषाढ़ा नक्षत्र पूरे दिन और पूरे रात रहेगा। योग इंद्र है, दिन में ग्यारह बज के अड़तालीस मिनट तक, आगे विधृति योग है। तो योग की दृष्टि से आज का दिन मिले जुले प्रभाव वाला है, लौकिक दृष्टि से भी और आध्यात्मिक दृष्टि से बहुत ही अच्छा रहेगा। करण कौलव है दोपहर एक बज के उनचालीस मिनट तक, आगे तैतिल करण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह पांच बज के सत्ताईस मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम सात बज के बाईस मिनट का है। आज का राहु काल दोपहर बाद तीन से साढ़े चार बजे के बीच रहेगा। इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा क्योंकि इसमें कोई शुभ कार्य नहीं करने चाहिए और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए। अभिजीत मुहूर्त आज ग्यारह बज के सत्तावन मिनट से दोपहर बारह बज के तिरपन मिनट के बीच है। दिन में दो बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, इन्हें ध्यान से समझिएगा और सूझबूझ से टाल दीजिएगा। ये है सुबह आठ बज के चौदह मिनट और सुबह नौ बज के दस मिनट, दोनों को टाल देंगे तो दिन का सदुपयोग आप अच्छे से कर पाएंगे। आज का दिशा शूल दर्शकों उत्तर दिशा में, तो पहली कोशिश तो ये करें कि उत्तर दिशा की यात्रा को टाल दें। जाना बहुत जरूरी हो, अनिवार्य यात्रा हो तो फिर एक छोटा सा परिहार करके निकलें। परिहार बहुत सरल है, थोड़ा सा गुड़ खाना है उत्तर दिशा की ओर मुख करके और फिर पांच कदम पीछे चलना है। और जब आप पीछे चलें तो अपने हृदय में अपने इष्ट या भगवान श्री राम का ध्यान करें और फिर ये यात्रा करें तो यात्रा बहुत ही अच्छी रहती है, आपका कार्य भी सिद्ध हो जाता है और दिशाशूल आपको नहीं लगा करता है। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह नौ बजे से लेकर दोपहर दो बजे तक और फिर दोपहर बाद चार बज के तीस मिनट से शाम पांच बज के तीस मिनट तक। बाकी पूरे दिन की अपेक्षा ये दोनों समय बहुत ही शुभ और योगकारक है, तो अच्छे एफर्ट्स करें, अच्छी कोशिश, कोई रिश्ते की बात करें, बिजनेस डील करें या कोई पूजा पाठ शुरू करें तो इन समय का ध्यान रखते हुए करेंगे, ज्यादा अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा।
आज की चंद्र राशि दर्शकों धनु है, दोपहर एक बज के चौवालीस मिनट तक आगे चंद्रमा मकर राशि में प्रवेश कर जाएंगे, जिससे आज का दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि वाले पाएंगे कैरियर की नई अपॉर्चुनिटी। वृष राशि वाले स्वास्थ्य लाभ करते हुए दिखेंगे। मिथुन राशि वाले ध्यान रखिए कि आज पार्टनरशिप में धोखा ना मिल जाए। कर्क राशि वाले पुराने डूबे हुए पैसे वापस पा सकते हैं आज। और सिंह राशि वाले ध्यान रखें कि ओवर स्मार्टनेस कभी-कभी नुकसान करवा देती है। कन्या राशि वाले घर में चल रहे किसी भारी मसले को आराम से सुलझा लेंगे। और तुला राशि वाले ध्यान रखें कि किसी दोस्त की वजह से आज खुद आप मुसीबत में ना फंस जाएं। वृश्चिक राशि वाले आज किसी अपने खास व्यक्ति की सहायता करेंगे। और धनु राशि वाले अपने एफर्ट्स में सफल परिणामों से होंगे प्रोत्साहित। मकर राशि वाले किसी भारी समस्या से बाहर आ जाएंगे। और कुंभ राशि वाले ध्यान रखें कि इन्वेस्टमेंट में जल्दबाजी ठीक बिल्कुल नहीं होती। मीन राशि वाले नए व्यापार का ऑफर पा सकते हैं। दर्शकों, आप करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा, जो हमारी अंतर्दृष्टि प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशिष्ट उपायों को जो जीवन को सुगम, सुंदर, सफल और सुरक्षित कर देते हैं। और अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, आज की ज्ञान चर्चा में हम समझेंगे श्रावण मास यानी सावन के महीने का महत्व। भगवान शिवजी ने स्वयं सनत कुमार को कहा कि मुझे श्रावण मास अत्यंत प्रिय है। सारे बारह मासों में श्रावण मास भगवान शिवजी को सबसे ज्यादा प्रिय होता है और इस पुनीत मास का प्रत्येक दिन ही पर्व है, हर दिन त्योहार है। इस मास की महिमा सुनने से भी अत्यंत पुण्य लाभ होता है, इसीलिए इसको श्रावण मास कहते हैं, जो कि श्रवण शब्द से बना हुआ है। इसी मास में भगवती ने कठिन तप करके महादेव को मनाया था और इसी माह में शिवजी अपने ससुराल आए थे, जहां उनका स्वागत अभिषेक और अर्घ द्वारा किया गया था। इसी माह में शिव भक्त कावड़ यात्रा करते हैं, जिसका बहुत ही गहन आध्यात्मिक अर्थ है। एक और ये भगवान शिव जी को प्रसन्न करने के लिए है, वहीं दूसरी ओर उनसे एक सांकेतिक प्रार्थना भी है कि जो अत्यंत वर्षा हो रही है तो ऐसी स्थिति में कहीं बाढ़ की स्थिति ना बने, इसलिए एक स्थान का जल दूसरे स्थान पर जाके शिवालय में अर्पित किया जाता है। कुंवारी कन्या यदि पूरे मास व्रत रखकर भगवान महादेव का पूजन करे, जप करे, तो उन्हें उत्तम वर की प्राप्ति होती है, सौभाग्य की प्राप्ति होती है। पूरे सावन में जो भक्त ओम जूम सह, ओम जूम सह इस मंत्र का जाप करते हैं, उनके रोग, अकाल मृत्यु के योग अपने आप नष्ट हो जाते हैं। पूरे श्रावण काल में त्रिदल बिल्व पत्र शिवलिंग पर अर्पित करने वाले को अक्षय धन, ज्ञान और सुख की प्राप्ति होती है। जब आप बिल्व पत्र अर्पित करें तो ये श्लोक अवश्य बोलें, ध्यान से समझिएगा। त्रिदलम त्रिगुणाकार त्रिनेत्रम च त्रिधायुतम त्रिजन्म पाप संहारम बिल्व पत्रम शिवार्पणम श्री भगवते सांब शिवाय नमः।
बिल्व पत्रम समर्पयामि। इस प्रकार से इस श्लोक को बोलते हुए आप बिल्व पत्र समर्पित करें तो आपको पूरा पूरा इसका फल मिलेगा। तो दर्शकों, ये थी आज की ज्ञान चर्चा। अब बात करते हैं उन विशिष्ट उपायों पर जो सभी प्रकार की आपकी समस्याओं के सरल समाधान बताते हैं और जिन्हें करके आप असफलता और अड़चनों को जीवन में बहुत पीछे छोड़ते हुए सफलता की और दृढ़ता से, कॉन्फिडेंस से और बहुत ही पॉजिटिव होकर अग्रसर होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिन लोगों का जन्मदिन है, आप सभी लोग आज सुबह सुबह महादेव पर गन्ने के रस और शहद से अभिषेक करें और पंचाक्षरी मंत्र की 27 माला का जाप करें। पंचाक्षरी यानी नमः शिवाय। और फिर शाम को सात बजे हनुमान जी को सवा पांच किलो बूंदी का प्रसाद अर्पित करें और उसे निर्धन छोटे छोटे बच्चों में बांट दीजिए। तो फिर ये जो आने वाला पूरा वर्ष है आपके लिए बहुत ही शुभ होगा, बहुत ही भगवान की अनुकंपा के साथ होगा, इसमें कोई भी संदेह नहीं। दर्शकों, आज श्रावण के मंगलवार को आप कीजिए महादेव का पूजन ऐसी विधि से कि आपकी जन्म पत्रिका में स्थित मंगल और केतु ग्रह के दोष पूरी तरीके से शांत हो जाए। इसके लिए आज आप भगवान शिव जी का गंगा जल, मीठे दही, गुड़ और गन्ने के रस से अभिषेक करें। उन पर गुलाब का इत्र और गुलाब के गजरे का श्रृंगार करें। साथ ही माता पार्वती को लाल चंदन की माला, गुड़हल के पुष्प और कुमकुम द्वारा श्रृंगार करें और खीर का भोग लगाएं। इसके बाद में अपनी जन्म पत्रिका में मंगल संबंधित दोषों की शांति की प्रार्थना करें और फिर ओम अंगारकेश्वराय नमः, ओम अंगारकेश्वराय नमः इस मंत्र की ग्यारह माला का आप जाप करें और फिर चार माला ओम भोम भोमाय नमः, ओम भोम भोमाय नमः इसका जाप करें। इसके बाद में सवा किलो गुड़ गौ माता को खिलाएं और सवा किलो गुड़ किसी पार्क में या मंदिर की भूमि में दबा दें। इससे आपकी जन्म पत्रिका के मंगल के दोष शांत होंगे। अगर आपकी जन्म पत्रिका मंगल निर्बल है वो ठीक होगा। रक्त संबंधित कोई दोष आपके शरीर में है वो ठीक होंगे। भाई बंधुओं से आपकी नहीं बनती है, इस प्रकार की कोई समस्या है वो भी ठीक होगी, क्योंकि मंगल आपका प्रबल हो जाएगा। ऐसे ही आप आज भगवान गणेश जी का पंचोपचार से पूजन करें और अलग-अलग सात गणेश मंदिरों में ध्वजा अर्पित कर दें और प्रत्येक मंदिर में एक एक पार्ट जब आप ध्वजा अर्पित करें तो गणेश शतनाम का अवश्य करें। साथ ही अपने सिर पर से उतारा करके हल्का मीठा युक्त चौदह रोटियां, यानी चौदह रोटियां लेनी है, अपने सिर पर से उतारा करना है, ये श्वानों को खिला दें। ऐसा करेंगे तो आपकी जन्म पत्रिका में केतु ग्रह भी प्रतिकूल प्रभाव देना बंद कर देंगे और इनका शुभ फल आपको पूरा पूरा मिलने लगेगा। तो दर्शकों, ये थे आज के विशिष्ट उपाय जो आपके मंगल ग्रह को ठीक करेंगे, केतु को ठीक करेंगे, बड़ी-बड़ी समस्याओं से आपको बाहर लाएंगे। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारे दर्शक चेतन गुप्ता जी की जालोर से। इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यासी का इनका जन्म है, सुबह आठ बज के सोलह मिनट, जालोर। प्रश्न है, मानसिक शांति नहीं रहती, उपाय बताएं।
देखिए चेतन जी, आपकी जन्म पत्रिका में चंद्रमा और सूर्य दोनों नीच राशि में, तो ऐसे में आपकी मानसिक और आत्मिक शक्ति दोनों क्षीण है। आप मनोबल बहुत जल्दी हार जाते हैं और हद से ज़्यादा भावुक हैं, बहुत ज़्यादा इमोशनल हैं, बहुत ज़्यादा हर्ट होते हैं, लेकिन इस चीज़ को आप प्रकट भी नहीं करते हैं। यानी आपको इतना अंदर अंदर दुख होता है, किसी को आप उसको प्रकट भी नहीं होने देते, एक्सप्रेस नहीं करते हैं। ऐसी स्थिति लंबे समय तक अगर बनी रही तो आपको गंभीर रोग का खतरा भी है। आप सूर्य और चंद्रमा के साथ साथ गुना जाप करवाइए, एक मोती और एक माणिक्य और एक पुखराज, ये दोनों तीनों रत्न आप धारण कर लीजिए। फरवरी सन 2024 से आपकी इन समस्याओं में बहुत सा आराम आने लगेगा। अभी छह महीना आप सावधानी भी रखें कि ऐसी कोई स्थिति, कोई विवाद की स्थिति ना बने जिसकी वजह से समस्याएं बढ़ जाए। आज की दूसरी पत्रिका हमारे पास आई है हमारी दर्शक आकांक्षा जी की दौसा से। 25 मार्च 1996 का जन्म है, दोपहर बारह बज के इक्कीस मिनट दौसा। प्रश्न किया, विवाह योग कब है? देखिए आकांक्षा जी, सप्तम भाव में आपके गुरु बैठा है, उस पर शनि की दशम दृष्टि आ रही है, तो ये दोनों चीजें विवाह में विलंब करते हैं। फिर आपका लग्नेश बुध और भाग्य शनि दोनों अस्त भी हैं, तो बुध शनि के आप जाप करवाइए, एक पन्ना गले में पहन लीजिए। विवाह आपका अगले वर्ष यानी सन 2024 में नवंबर दिसंबर महीने में हो जाएगा और कोई समस्या उसमें नहीं आएगी। तो दर्शकों, ये था aaj ka panchang, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूं कि बताए हुए उपायों को सही विधि सटीक समय पे करके अटूट श्रद्धा के साथ करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे और जो ज्ञान चर्चा सत्संग हमने की इसे अपने जीवन में उतारेंगे। धीरे धीरे आपका जीवन शिवमय, सत्यमय और आनंदमय होता जाएगा। मैं महादेव से प्रार्थना करता हूं कि आप जब हमारे बताए हुए उपाय करें तो आपके कष्टों का निवारण हो और मनोकामना पूर्ति अवश्य हो। साथ ही एक छोटा सा निवेदन कि श्रावण मास में वृक्षारोपण अधिक से अधिक संख्या में कीजिए। इसे चाहे हमारे द्वारा बताए जाने वाले उपायों की दक्षिणा समझ लीजिए, लेकिन साक्षात प्रकट प्रकृति भगवती की सेवा अवश्य कीजिए। आप कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।